कुशी नगर स्कूली वैन चालक की लापरवाई के कारण आज सुबह कुशी नगर के विशुनपुरा थाना क्षेत्र के दुधी बहपुरवार रेलवे करसिंग पर सुबह सिवान से गोरखपूर जारही पचपन हजार पचातर अपसवारी गाड़ी की चपेट में स्कूली वाहन के आजाने से तेरह बच्चों की मौत हो गई आधा दर्जन से अधिक गंभीर रूप से घायल हो गए हाधसे में घायल बच्चों को गोरखपूर मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया है बच्चों को घटना स्थल से गोरखपूर लाने के लिए एक साव किमी का पूरा ट्राफिक हाली करा लिया गया आनन फानन में हाईवे के सभी थानेदारों को उत्यानात कर दिया गया चौकी एजाज और सिपाही भी जगह-जगह खड़े कर दिये गये एक जगह से घायलों के पास होने के बाद अगली जगह की लोकेशन सभी एक दूसरे को बता रहे थे इस तरह काफी कम समय में सभी घायल बच्चे कुशी नगर से गोरकपूर पहुचा दिये गए दुद्धी बाजार स्थित डिवाइन स्कूल का वाहन बच्चों को लेकर स्कूल जा रहा था दुद्धी रजवाबर संपार फाटक विहींक रसिंग पर जैसे ही वाहन पहुचा तभी सिवान से गोरकपूर जा रही सवारी गाड़ी आ गई ट्रेन आती देख बच्चे शोर मचाने लगे चालक कान में एरफोन लगाए था जिससे उसने न तो ट्रेन की आवाज सुनी और नहीं बच्चों के चिलाने की आवाज तब तक स्कूली वाहन में ट्रेन ने जाहिरदा टक कर माच दी इससे वाहन के पर खचे उड़ गए और तेरह बच्चों की तदकाल मौत हो गई दुरगटना के बाद वहाँ पर रहगीर और ग्रामीन पहुँच गए उन्होंने सभी को अस्पताल पहुँचाया अफरा तप्री में कभी 13 बच्चों के मरने तो कभी 17 और 18 बच्चों के मरने की बाद शुरू हो गई पुलिस के अनुसार यह पता किया जा रहा है कि वाहन में कुल्प कितने बच्चे सवार थे उनके अभिभावाखों से भी संपर किया जा रहा है ताकि मरने वालों का सही आंकड़ा पता चल सके वाजदात के वक्त मके पर मौजूद एक वाएक सवार ने कहा कि ट्रेन का ड्राइवर हौन बजा रहा था इसके बावजूद वैन राइवर ने गाड़ी नहीं रोकी और क्रॉसिंग पार करने की कोशिश थी